कि गुड मानिंग बच्चों कि हम लोग कास्ट अकाउंट में अभी तक हम लोग अभी तक चार बोल्ड रून पढ़ लिये थे कि आर लोग और भी बोल्ड रून पढ़ेंगे उसको लोग पढ़ेंगे बहुत बेज अच्छे तरीके से इनको आपको ध्यार रखना है जैसे गोल्ड रून नबर फाइव हमको पढ़ना है कि गोल्ड रूस पांच नियम पांच क्या कहता है आप से जार रखना है गोल्ड रूस नंबर पांच की टास्ट अटाउंट में कि भाया हमता है सबसे पर जारएं कंशिट आप हैं असरी या कि पढ़्णी वाटैनल है कि एख यांता दो मतलब होता है कि और सेस्ट होते हैं। उसे और का स्ट या इंडारेट इक्सप spr 실ी आप जाता है् कि इसको आपको दहां मतलब तरorer है इंगास्ट काउंटिंग है इंडारेक्ट एक्सेटंस कि इंडार्यक्ट एक्सवर्स डोhण एज रिधिए था जो में तो श्में जो या तो वह कि या होकुण हो Так और अंकास्त का यह को मैंने फैर पॉइड़ा है अला है नेजर आफ और कास्ट यह टाइफ आप्पकास्ट लिए मीचा आफ आनकास्ट इन को स्ट आकांटिंग जो आपके तो तीन नेचर के खर्चें होते हैं जारतना है नेचर आप आनकास्ट में पढ़ेंगे इसमें जरूर रखेंगे तीन नेचर मिलेगा आपको इनडायट एक्सपरंस का यह चीजिए आप जानते भी है जैसे फैक्टरी एक्सपरंस कि उंद्य में च hood व Sub 1970Xi पॉर्ट एक्सपरंस कोई दूसरा नाम दिया गया है factory आप यह या और भी डिया गया है तो काने का मतलब कास्ट एकाउंट में चाया फैक्ट्री एक्स्ट्रस बोलिए चाया फैक्ट्री ओबरेड बोलिए बात वही है इसी तरीके से आफिस आनकास्ट जिसको और लोग क्या बोलते हैं आफिस एक्सट्रस को हम लोग आफिस आनकास्ट के नाम से बोल सकते हैं या इसी को आफिस ओफिस के नाम से भी बोल सकते हैं कुana है ओर से गेंग डिस्तिबिऊइड इसे को से एंड डिस्तिब्यूशन एक्सिर्स अं व्हां क्सक्ते हैं में जोब ग्ली इंदर का नाम दिया गया है उसी को अनकास्ट कहा चाता है यह बात पीजुन जान लीजिए और समझ लीजिए सब्सक्राइब अब इसके अंदर है में कौन कौन से खर्च आते हैं में कौन कौन से खर्च जाते हैं अच्छी पांज में में सबनेंखने उसको हम घ्रेख सबोलते तो इस अपांज में कास्ट एकाउंट में एक ऐसा है जो पूरी तरीके से फैक्ट्री रेवल पर बेस्ट होता है फैक्ट्री के अंदर वाले जितने खर्चे होते हैं उनको फैक्ट्री एक्स्पर्स बोलते हैं जैसे आप जाल जिए अगर किसी भी पाहली बात इसमें हमको आपको बताना है जैसे कहीं लिखाओ फैक्ट्री रेंट जे बात इन्याद कामन बात आपको अभी में बताऊंगा फैक्ट्री रेंट फैक्ट्री डेप्रिसेशन फैक्ट्री प्लोड आएल गैस एलेक्ट्रिशिटी ते प्लोड आईल गैस एलेक्ट्रिशिटी फैक्ट्री एंसोरेंच प्लोड आपको ड्रोड़ करते हैं यह एक चीज़ आप देखरा होंगे कि सभी जितने भी एक्समेंस एक चीज़ आप देखरें जितने भी एक्समेंस वहाँ पर इसे रेंट है तो उसके साथ लिग दिया का फैक्ट्रिसेशन अग्यूव पर एक्सवाइट यहां पर एक चीज कामन दिख रहे कि अगर किसी पीड़ैयेट एक्सपेस्स के साथ साथ लिए जाए था यह आपको जा रहा हूँ और कहीं लिखाओ आपिस रेंट अभी मैं पढ़ाऊंगा तो यह प्योर आपिस का खर्च माला जाएगा लेकिन अभी मैं एक चीज और बताऊंगा यह प्यूंद लिखा तो यह प्यूंद नेचर का खर्च हो जाएगा कि जब भी किसी इंडाइट एक्सपरंस के सामने जब भी किसी इंडाइट एक्सपरंस के सामने इता है के आए फैक्ट्री सब्द का इस्तेमाल किया रहे हैं बच्चों फैक्ट्री एक्सपरंस के सामने इंडाइट एक्सपरंस के सामने इप्री का इस्तेमाल होगा कि फैक्ट्री में जाए इसके अलावा आपको द्यांगर रखना है जैसे सुपर वाइजर सैलरी है इस पर वाइजर एक्स्ट्रेंस या सुपर वाइजर सैलरी जैसी को हम लोग बोलते हैं पोर मैं जो आपका देख रेक करते हैं है और में सर्ब यह फ्योउर्ठी नीचर का खर्च है यह मन्यक्स वाप मता जरू जान लेना बदेंस में जह सिर्थ नेजर की कर्च है कि है संगल अब होता है कि हम प्रोड़क्टिव लेव हुए इंडारेक्ट मेटेरियल जिसे डारेक्ट मटेरियल तो वहां चला जाएक प्राइम टास्ट में लेकिन इंडारेक्ट बेस्ट इन डारेक्ट मेटेरियल यह सब आपका इस्टीम का मतलब भाव इस्टीम आपने एक सब सुना होगा है यह सर्थ यह से हलेश का है और मतलब जो कोल माईन और आइल घरमें कोल माईन आहिए कि में दी गई मजदूरी उसको कोल वाइन में दी गई मजदूरी को हाइलेस बोलते हैं तो सुपर वीजन सैलरी इंडायड बेस इंडायड मटेरियल इस्टीम पावर हाइलेस यह सब खर्चों को आपको जाने रखना है यह सब सभी खर्चे कहां चले जाएंगे इनका नेचर वैक् प्रचों अंडेड परसेंट आप जान लीजिए कि पूरा पूरा नेचर कहां पर होगा पंटी नेचर कहोंगे यह वाद आपको ज़रू रखना है कि यह आपको जान रखना है या इसके लाओं भी कही खर्चे हैं कि यूंट क्वाओं तों आप स्कृर्चों आप स्टों कांपो जानाया है इनको आप रखना है स्टोर्ज होता है नेचर को इसका मेटीरियल का होता है जनरने लेकिन इनको निखा हता है फैक्ट्री में लिए जिसे फैक्ट्री रैप्रीसेशन फैक्ट्री फ्यूल अगास इन डारेक्ट वेज जिसको अन पॉडॉक्टिव लेबर होते हैं इन डारेक्ट मेटेरियल इस्टीम पावर हाइलेज मतलब को माइन में दी गई मजदूरी इंपलाई ओंसे जुड़ी खर्चें इंपलाई वेलग एक्स्ट्रेस पोर यह आपका इस्टोर होगर यह आपके प को इसको अगर आपको लिखेंगे इनको एक जगा करके आपको लिखना पड़ेगा इसको आपको जरूर्द्यान रखना है इनको फाइप डेटर का खर्च माना जाएगा यह बात बड़े आसानी से आपको समझे लेना है कि यह इस अदिया स्वार्टी नेचर की खर्चे होगे हैं कि दूसरा इसी में कंसेक्ट आप आनकास चल रहा है आप इस एक्सपर्च जो आप इस नेचर के खर्चे होते हैं उनको जैसे किसी भी एक्सपर्च के सामने या कभी है कि जैसे किसी भी इंडाइट एक्सपर्च के सामने लिख दिया जाए आप इस आप इस सब्सक्राइब हो जाए आप इस रेंट कि डिप्रीशियेशन आप आप इस बिल्डिंग गैस वाटर इलेक्ट्री सिटी कि सर आप यहीं खर्चे तो आप महार बताए जहां बताएजिए अगर फैक्ट्री के साथ लिखा जाएगा तो फैक्ट्री में लेकिन आप इस रेंट आप इसमेंट आप डेप्रिशेशन आप आप इस बिल्डिंग गैस वाटर अलेक्रिसिटी यह आपको दान्ना रखना है इन्सूरेंस अगर आप इस में दिखाएंगे इनको आप आप इसमें दिखाएंगे यह बात आपको ज़रूर रखना है इसके अलावां भी कुछ कर्चे ऐसे होते हैं जो प्योर ऑफिसएल एक्सपेंस जैसे लीगल एक्सपेंस लीगल मतलब होता है कानुनी फोट कहेबी कि फिंदंस बैंक के जो को वँदे डारेक्टर की पीश कोचिंग के डारेक्टर की सब्सक्राइब जो सी होता है सियं अंडिक्टर यंब्यक्टर के आफ सी क्यां ब coffin कि शुबर्सूपराइज होगी सपारश होता है मैंदी डिर्ट दियों होगी ती कहीं होएगा जन्रल आइन स्टेबलिश्मेंट चार्जज जन्रल आइन स्टेबलिश्मेंट एक्सपेंस अबिस्टेशन से जुड़े खर्चें अबिस्टेटीब एक्सपेंस अधिश्ट्रेशन से दुभे फर्ची एड्मिस्ट्रेटिव एक्स्पेंस टुल्ट डारके है अगर आपने अगास प्रिशचाइश अगर हैं के Netz पूसर। हुआ है तो आफिस में जाएंगे लेकिन लीगल एक्समेंस बाइं फीज दारेक्टर फीज अडिटर फीज अंडी सेल्री जन्रल इस्टेश्मेंट चार्ज अग्मिस्ट्रेटिव इस प्योर आफिशियल एक्समेंस वाने जाते हैं जरू धर कि इस तब में नहीं ये कहीं जाएं इनको हैं कि आपको फंडेड़ पर्सेंट दिमाग mi लेना है कि यह सब के कि सभी sendiri जो भी होंगे ऑफिशियल लेक्सर के उसलिफ समय गर्डेंगे पूरव आफिशियल ओदकी कशनग के इनको हम दया 게त रखना है और भी कोई अगर होगा तो भी इसी में आ जाएगा आप इस नेजर के खर्चों में आज मैं पहला पांचों नंबर का जो पढ़ा रहा हूं को अब आपको अब आपको शेलिक एंडिस्टिवूशन नेजर की खर्चे बताना है कि मैंने आपको आपीस नेचर के सभी खर्चों का एक्जामपल बता दिया अब लास्ट पैम्रों को पढ़ना है सेलिक एंडिस्टिवूशन थ्सेलिक ऑंडिस्टिवूशन थ्टिवशन थ्टिवशन थ्टिव्शन है सेलिंग आइड डिस्टिविशन सेलिंग डिस्टिविशन एक्टर्स जितने भी सेलिंग और डिस्टिविशन नेचर के खर्चे होंगे सब इसमें आ जाएंगे जितने भी सेलिंग नेचर के खर्चे हैं इसको आपको ड्याम रखना जिरें पहली कटिग्री में बना रहा हूं पहली कटिग्री में या तोक्तल एकी बार में बता दो इसका नेचर जो है सेलिंग नेचर का होता है यह सेलसे जुड़े होते हैं जो भी खर्चे पूरी अडिके करिके से जुड़े होते हैं उन्हें सेलिंग नेचर का खर्च माना जाता है जैसे मैं आपको बताहूं कि GESoret का णसे डिसकाउट अंसे डिसकाउट नसे प्यूरfer strainer क होता है बाइंट कि अभी नेचर का है आपके मंद में बहुत बड़ा सवाल रहो है सर्व जो जो होता है जो तो रावाटियल कंजूम में चल जाता है ब्रेत अंसे कहा बच्중 क्रेंघ यो आपके ट्रांसों शार्जेस हैँ हे लिए आ उट एए सबस्क्राइशन यहीं आ जाएंगे एक्सपोरड डूटी आप पने पढ़ा होगा इंपोर डूटी जब ए ओन झायर ड़रा मटिपाटन पारण वयंत कि युदारने से क्षैकर निन क्ष करते हैं विद्दी वीज़्ढें में ड्रWe are यहाज एक्समेंस यहाज इसको और गो डाउन-फन वोते हैं यह सब सेलिंग है नेचर सेलिंगे दिस्टि अने के खर्चे है आड़ा वर्टी जमेंट इनका नेचर प्योर है आपका यह दिए आनलाइन डिलिवरी होती है आनलाइन डिलिवरी कोस्ट जो गुड्स पी सप्लाइब करते हैं वो एक अस्थान से दुस्रें अस्थान पर आनलाइन डिलिवरी चार्ज़ इतने हैं सब कहां चले जाएंगे आपके सेट तो सेट के खाटचर के डिस्पाउट अंसे बाइव देप्रेइव अटोब ट्रांस्पोर एकस्पोर जक्टेश धर आपका यह अनलाइन डिलिवरी कास्प्रव इंचार्ज आप्लिव इंच्टियक्ट उस अप्रशर्व होईग्स इस ट् प्लेस्टू एंदर प्लेस डिस्ट्रिबूशनल एकस्थान से दूसरे अस्थान पर डिस्ट्रिबूट करने के जो खर्चे है तो लगभग कितने खर्च होगा जैंपल आपने लिका एक दो तीन चार पांचे साथ आठ नौ दस यह सब खर्चे लगभग लगभग यह प्योर शेडिंगि एंड़िस्टिबूशन लेचर लेचर फर्चे है अगर आपसे काल ने पूंच आजा है तो तॉट इस क्यों प्रबूशनल एकस्पनस भी आजए कहीं मिट्र मुशनल एकस्पनस दिया हूँ दो इस टाइम थीस देखिल। interesting जो होगा फ़ूसलेंड सर चास्ट के रूप मे वीज़ के उनका नेचर सिदेखिलूसर में होगा आप देखेंगे 32 पीस और इटर पीस डारेक्टर पीस यह सब कहां जाए गया था यह सब कहां जाए गया था उनका नेचर था अफिसेल एक्सपर्स लेकिन कहीं भी कुर्शन में अगर इसना है भी इस लिखा होगा तो हंडेट परसेंट हो सेलिंग डिस्रीउशन नेचर का ख कि तो मैंने आज करते हो पढ़ाया प्थका गोल्ड़न रूल जिसमें ठाइट जिसमें आपको पढ़ाएं था कंसेपट का हिका आंञक्स क्या होता है यह बाद तो मैंने बताया फैक्ट्री आपटिस और सेलिंन डिस्टिविशं यह कंसेट आपको गैंग्डन रूलत पां कि यह को आपको जान लेना और समय लेना जरूरी है अब गॉर्डन रूर नमबर यह हम लोग पढ़ेंगे एक सवार और आपसे कुछ आजाता है कभी कभी एक कुछ आपसे पूछा जाएगा कुछ सब्सक्राइब कि मैं फैक्टरी एक्सपर्स को कहां दिखाते हैं है कि मैं पैक्टरिंग एक्सपंस को कहां दिखाया जाएगा है विइक्टरी एक्सपंस पैट्र यह जांपल आप प्रब्लेश्च और कि आ प्यू पाँछ पार्ट माना जाएगा पूरी तरीके से कि यह बात आपके दिमार्ट में होनी चाहिए और अच्छे रहे हैं लेकिन मैं जो आइप के लिए आपको पढ़ा रहा हूं पूस्ट में गोड़न रूर नंबर चे मैं पढ़ाने चल रहा हूं कि युवाट आप दा यूजेज आप स्टार्ट यूजे आप स्टार्क इंस्टेटमेंट आपकास्ट रहा हूं कि जहनौ काउंट बनाएंगे एकाउं ड़ब अब कास है थे में आपकास भट में इसटाररМы रोगा सब्सक्राइब असफिक धाउक्राइब में प्लोधन सब्सक्राइब आप जानते हैं इस ना मियाफ्र Please करते हैं production कि आपको पता होगा कि जब प्रस्टाइब तो पॉड़क्शन में इस राव मट्रीन इसका मतलब तीन डाइब के स्टार्ट में रॉटेरियल का हो सकता इस ताइब को वर्क इंड प्रोग्रेस का स्टार्ट होगा डाइब का मतलब होगा वर्क इन प्रोग्रेस कि I was work in work in progress और फिनिस्ट गुड्स कोju कम्प्लीटर सब्शाग की नाम से झाते हैं लोग प्रिनिस्ट कुड तो यह इसको एक नाम और भी दिया गया Meanwhile सब्सक्राइब तक अब कास्रेंद में अगर कुछ नहीं कहा जाए तो किसका कहा इस्थमान होगा यह भी आपको जा रखना है न कि स्टांक चाहेард van उप्निंग स्टांक हो या क्लोजिंग इस टांक आप्टाइए या क्लोजिंग स्टांक इसका यूज म क्या करने इनके एयूंआ टों को को कहां सो करें इनके लिए दा वने क्रोंने ऑर क्लोजिंग इस्टार्ट को कहां वे बत यह वह स living कि नहीं होता है कैसा अपनिंग इस्टार्ट कuvo लगन जाक अगया इसी कोहShawn मत प Systems को ओपनिंग सटा करें ओपनिंग सब्सक्राइब अजए मनें सब्सक्राइब इन सहे כशे नहीं की वैरा स्क्राइब क्यों क्यों कि ओपनी स्टाख से कास्ट बढ़ जाती यह बच्चों ओपनी स्टाख से कास्ट बढ़ जाएगी और अच्छा एक सवर लेकिन कहां पर प्लस खोगा आपको यांड होगा कि कंवनी उस दिर फादूला बताए तक तरहा ही एवी सवाजुन को आपको या सब्सक्राइड को यार करो भच्छों रोप सब्सक्राइड कर दें कफारा बताया थे और इसका इस्तेमाल हम लो कहां करेंगे एक्जाम में कुछ न कहा जाए एक्जाम में कुछ न कहा जाए विदाव टेनिमेंशन के जो रूम से अगर कुछ न कहा जाए तब की बाद अगर कुछ न कहा जाए तो ऊपनी हो और जाएगगा और प्लोजिंग स्टार्टरी में माइनस हो जाएगा यहां तक नहीं लिखाऊं लिखा और इसका इस्तेमाल अगर कुछ न कहा जाए तो कहां करेंगे आफिस कॉस्ट में इसका इस्तेमाल अगर कुछ न कहा जाए तो कहां करेंगे ओठ ए मून की जबान है थो चाहिए आपिस पस्ट इसका अप जी फिरन्द की जबान्ज यह क्या है आप इसका उपनिकि इस्टक हो जाएगा रहाइन स्चार्व मानन हो जाएगा तो कास्ट अकाउंट में जब आंगे बच्चों अगर कुछ न कहा जा तो तीन ताइप होते हैं क्योंकि प्रॉडक्षन के तीन स्टेज होते हैं इसजर्व और एम चीज आपको ज्यांगा रखना है तीन स्टेज में इस थी स्टाक पैदा होते हैं कौन से स्टाक पैदा होगा स्टाक आप रो हम इस्टाक आप डलू आई पी इस टाक आप एमरेज़गूर और इनका कहां इस्तेमाल करना है पूरा पूरा बोड खाली है ध्यां से देखो लिए इसका निकाले तो आप निक्लोजिंग प्लॉजिंग स्टाग बार में कुछ न कहा धाए तो आज क्लास में हमने दो गोड़न पढ़ा दिया इसको आप ध्यान रखना प्योर त्यूरेटकल है प्योर त्यूरेटकल है इसको नोस बनाए लगर इसका इसका इस्तेमाल निमेरिकल के रूप में भी होगा बच्चों यह विश्ट है अलाकि यूटूब पर पूरे लेक्चर है यह यह थंडियों मैं उसको मैं दोबारा पढ़ा रहा हूं इसलिए ताकि बच्चे एक बार यूटूब से रिवाइज कर लें और एक बार इस से रिवाइज करने अपको धनाता हुआ तो गोल्डन रूल नंबर 5 हो गया गोल्डन रूल नंबर 6 हो गया यह आज की क्लास में हम इसका अंकास पढ़ा दिया और कंसेट आफ अंकास के बार हमने आपको यूजज आप इस टाक बता दिया अब मैं एक छोटा सा कंसेट आपको और बता लें चलना हूं यह आप से पूशा जाता है कि what are the percentage of each items वाटर जद परसेंटेज कैसे निकाले जैसे मैथ में परसेंटेज निकाला जाता है बच्चों उसी तरीके से यह चीजा और जान लीजीए उसी तरीके से चीजा और जान लीजीए कि का जहता है कि परसेंटेज आइटम सान है तो पॉत अच्छा गुए रूर है कल्कुलेशन आफ परसेंटेज्टेज्टेज्टेज्टेज ऑफ इंडिविजुवल इंडिविजुवल आइटमस आंड कॉटल कास्ट कि यहां पर एक सब्सक्राइब होगा इंडिविजुवल आइटम्स कि यह चीज आपको बताना चाहता है वच्छों कि एक इंडिविजुवल आइटम्स का मसलब चाहें डाय नेचर के खर्चें हो एक खर्चों का टूटल कास्ट में परसेंटेल निकालते हैं ताकि यह क्यों परसेंटेज निकालते हैं ताकि कास्ट आडिट हो सकें ताकि यह पदर चल जाए कि रामटेरियल का डव्लॉस पर यह पर्सेंटेज आप कि इसके फार मुले को बता रहा हों में कि इसका जो फार मुला इस्तेमाल होगा कि इसमें सबसे पहले आप एक एक खर्चू का रिकाले यह दूसरा डारेक्ट बेज डारेक्ट बेजेज अपान टोटल कोस्टिंग तू हैंड़ यह एक खर्चों पर पर्सेंटेज निका लिए जैसे हैं कि सब्जेक्ट का पर्सेंटेज निका लें हो तो डारेक्ट एक्स्पेंस अपान टोटोटल कोस्ट रायक्ट एक्स्परेंस अपान टोटल कोस्ट इंटू इंडडेंट यह हैं चैसे हैं मुद्य Hindi द had देखले हैं मुद्यार्ड दा मनेद्यूंद कोन्य कितना यूच टोटल कौस्ट में उसका पर्सेंटीज क्या है डाहेक्ट वेजाट तोटल करेस्ट्ट क्या एक प्रोटल कास्ट पर पर जिया यह फैक 2021 आपेस भूण आपेस एक्सानस अपहेस अपान्ट यू़ोटल को़्ट हुट्य एन्ट सेलिंग एंडिस्टिब्यूशन एक्स्पेंस कि अपान टूटल कास्ट इंटू है यह चीज क्या बताता है कि जब कभी कॉस्ट आडिट होती है बच्चो इस गोल्डन रून का क्या इस्तिमाल है जब कभी कि अगना टूटल कास्ट ऊफ इसलें टूटल कास्ट इंटूटल कास्ट इसले शामटेंस और टूटल कास्ट वाटांटाइब से जहाँ होता है टुटल कास्ट बहुत ही माथचू और नूलाजाफ आपके तवर गया सब्सक्राइब को एक बार कटा पट्रिट सेज़वा इस तरह कहूं जहां से देखिए आज मैंने आपको बताया कंसेप्ट आप आंकास्ट इन्हीं आंकास्ट क्या है तो कास्ट अकाउंट में जो भी पट्टी गुलरीं डाइट एक्सप्रेंस होते हैं उन्हीं को आंकास्ट कहा जाता है चैसे फैक्टर एक्सप्रेंस को आप इस एक्सप्रेंस को आपीज आंकास् इनी एक्सप्रेंस को से रिए आंकास्ट और उनकी ज्श्यम पर मैं लिखाया मैं लिखाया त्भी करкоїच備 रपेकर्य इस खने Cash करे सपर के समय क्लोंद कैसे आपको सबकराइछ सब्सक्राइब और आपिस कास्ट के साथ फिरिस गुड़ के ओपनिंग लोजिंग का इस्तेमाल होगा बच्चों क्लियर हो गई वाद यस सर तो यह तीन गोल्डन रूल आज आपके और कबर हो गई यह यहीं साथ गोल्डन रून तक हम लोग पढ़ चुके यह प्योर थी मिल्ड रूल है कि और यह बात और आपको जान लेना है और समय लेना है कि जैसे गोल्डन रूल नंबर आठावा पढ़ाने जा रहे हैं कि गोल्डन रूल नंबर आठ यह भी हम लोग जाने करपिसार का मतलब कैए फारेंस से आइटमस अऊजिए से आइटमस और आटब सफी कांटिण इन आप विर बुर्ट फानेंस याइटमस आरव नाद रिकारड़ड़ इन कास्ट अकाउंटिंग नहीं आएंगे नहीं अएंगे नहीं आएंगे और कौन-क है जिसको आपको जान लेना है कि फाइनेंशियल एक्सपर्स कि सब नहीं कुछी वैसे होते हैं फाइनेंशियल एक्सपर्स और लॉस हो गया या फाइनेंशियल इंकम हो गया फाइनेंशियल इंकम और फ्राफिट हो गया बच्चो इनको कास्ट अकाउंट में नहीं लिखा जाता है तो कहां लिखा जाता है इनको कहीं न कहीं कास्ट अकाउंट में न लिख करके इनको कहीं न कहीं कास्ट अकाउंट में न लिख करके सब्सक्राइब क्या है इसी की वजह से तो कांट रिकंसलेशन स्टेट्मेंट बनता है और फाइलेंशल लास और एक्सपर्स कौन कौन से हैं जो कास्ट अकाउंट में लिखे जाएंग जैसे आपका सब्सक्राइब करने के लिए जो पैसा करते हैं जिसको का रंडिक बेवोलते हैं यह सब कहीं दिया हो डिसकाउंट आन इसु आप कि शेयर आएंड वेंचर कि शेयर आएंड वेंचर को अगर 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 दिसकाउंट पर इसु करेंगे तो यह बात आपको जाल में रखता है और पानेंशल हो जाएगा कि इस्टोर अग्जेस्ट्मेंट का डेविट बैलेंस सर इस्टोर अग्जेस्ट्मेंट का डेविट बैलेंस क्या है तो जब कोई भी जनल स्टोर का मटेरियल जो होता है जै रखेएगा इसको समय लीजे जब कोई भी जनल स्टोर का मटेल जैसे आपको नुक्सान हो गया दस रूपए की चीज है बारह में पा रहें हैं यह बात में कर रहा हूं इनको आपको रहना है के प्राफिट एल लॉश का डेविट बैलेंस का डेविट बैलेंस अप्राफिट एल लॉश लॉस अंसे लाव लॉस अंसे लाव असेस संपत्तियों जो भी अस्थाइ संपत्ति हैं लैंड बिल्डिंग टार्म सींडरी फरनिचर इनको बेचने पर अगर नुफसार हो जाता है और जिसको भी आपको द्याम रहना है क्या कि आपने लिए नहीं पर कहो डिदेंट आपने दिया लावां कि डिविडेंट पैड कंपनी ने डिविडेंट बेड़ किया हो कि कितने कर्चे आपने का एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह प्योर आपके प्योर फाइनसेल एक्स्पेंस और लॉस है यह आपने इंट्रेस्ट पेड़ किया हो कि इंट्रेस्ट हुं और आपश्त्र में दिखाना है इसी तक ये विद्ट्च हो खेंट में गया करिखा वह अगर इंकम टैक्स वापस आया हो जा रखें जैसे इनकम टैक्स पेड़ करना रिपंड आप इंकम टैक्स इस रिपकटब आप इंकम इंकम टच वापस आया हो। प्राफिट आन। में से लव अस्थाइस संपत्ती है स्कुल हूँ अगर एक फ्रापिड फाइंश्यल इंकम होगी प्रापिट एन लौस का उंसे क्रडिÈट बैलनेंच फ्रापिट्ट का अंस्फाने अंस्फाम। है सब पिर पताइं स्टोर किया है धिरी जबाब सुस्थीन में जनल स्टोर के मटेर्येल पाजा है इस्टोर अदेश्ट्मेंट का क्रेडिट्ट वैलेंस ट्रांस पर फीज कि उस्फब इस इंट्रेंस रिशीव दान इंबेश्ट्मेंट इंट्रेस्ट रिसीट डान इंबेस्टमेंट यह सब प्योर फाइनफिय इंकम है डिविडेंट रिसीट लावांस अगर मिला हो अगर आप आपने । यह फाइनफियल आइटम्स क्या होता है ज़रा आपटो जाएं ऑन दोता है कि आप बहुत अच्छे से जान देशिएंगा मैं जब हम तो इस एक हैं उनको च्छाटकर थाइन्सर पर इनकौन में करें इस करेंगे उनको इनको पाइन्सर लाइस और जैसे मैंने आपको बताया इंकम टैक्स पेड गुडविल राइट आफ प्रारंबिक बेंग डिस्काउंट आन इसु आप शेयर एट वेंचर इस्टोर अजस्टमेंट का डेविट वैलेंस पीयर का डेविट वैलेंस लास अंसे लाफ पिक असे डिविदेंट पेड इंटरस प्राइट आन पोण, बेल्च तेक्स यह प्योर फाइनसियल एक्सेंस अर लोस्त वत्चों, रिफंट आप इंकम टैक्स, प्राफिट आप असे प्राफित अ प्राफिक उल एक्स पेयर का डेविट वैविलेंस, इस्टोर अरजस्टमेंट का क्रेडिट वैलेंस, दीविए में आपको पताओं कि मैंने जो तीनों आपको सिखाया सब्दाया था तीनों गोर्डन रूल में क्यों थी कंसेट्ट्ट थी और आठ गोड़न डूल आश्ति नहीं मैंने चल बता हैं कंसिप्ट आप क्या है उजर्ण पिस्टार्ट क्या होता है और तीसरा हम ने आपको बताया उच्छाब केलकुलेशन आप पर्सेंटेज आप इस आइटम साइं टोटल कास्ट और लास्ट में सब्सक्राइब नहीं करना है इनको देखते ही दोड़ा लेना है क्योंकि इनकी रिकाटिंग क्यों और क्यों एक तर्फा फाइन से रिकाटिंग में नहीं तो आज के लेक्चर में बच्चों परिवाइज कर लिजिएका फटाफटन पूशेंगे नोट्स बना लीजिए गा आउज के लेक्चर में हम आपको 4 गोल्डन डूल पढ़ाएं यहीं टूटल गोर्टन डूल आठ हो चुका है और तीन चार गोर्टन डूल आपका बाकी है केवल और केवल उसके